नमस्कार प्रियजनों, आप देख रहे हैं CUET पाठशाला, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। YouTube पे बहुत सारे वीडियो मिल जाएंगे आपके इंटरव्यू से रिलेटेड, PhD में एडमिशन कैसे लेना है, ये तमाम बातें। लेकिन ये वीडियो थोड़ा खास है क्योंकि हम लोग BHU specially video बना रहे हैं। BHU में इंटरव्यू कॉलिंग जब PhD के लिए जाए तो बेसिकली आपको वहां कैसे प्रेजेंट करना है, ये तमाम बातें हम लोग इस वीडियो में सीखेंगे। मुझे ये पता है कि आप सभी लोग बेहद विद्वान हैं, आप सभी को किसी प्रकार के अनुभव की जरूरत नहीं है क्योंकि यूजी पीजी सब कुछ हो चुका है, इसके बाद कुछ बचता नहीं है। कहने का मतलब ये है कि अब आप बस एक पावदान पीछे हो जहां से वो सब कुछ नजर आता है, जहां सब सच झूठ सब कुछ है। तो फाइनली प्लीज फिर भी आप मेरी बातों को ध्यान से सुनना, समझने की कोशिश करना, क्योंकि कुछ एक्सपीरियंसेस मेरे भी हैं और कुछ एक्सपीरियंसेस मैंने लोगों से लिया है जो कि ऑलरेडी BHU में PhD कर रहे हैं। तो वो बातें आपको शायद समझ में आ जाए जो आपको समझ में नहीं आ रही थी। आज सबसे पहले वीडियो स्टार्ट करने से मैं आपको बताना चाहूंगा कि अब आपके पोर्टल पे PhD कॉल लेटर आ चुका है, आप जाके उसे डाउनलोड कर लो। पैनिक मत होना, जिनका नहीं आया है वो अकॉर्डिंग टू the time आ जाएगा। डिपार्टमेंट के ऊपर डिपेंड कर रहा है, तो जो डिपार्टमेंट ज्यादा एक्टिव है वो तुरंत रिलीज कर रहे हैं, जो डिपार्टमेंट थोड़ा सा अभी सुस्ती है या फिर कुछ और प्लानिंग कर रहे हैं तो थोड़े समय बाद वो भी आपके पोर्टल पे अपडेट कर देंगे। अपना मेल भी चेक कर सकते हो, बाकी BHU online portal पे जाके अपना कॉलिंग लेटर डाउनलोड कर सकते हो। कॉलिंग लेटर डाउनलोड करने के बाद उसमें जो भी नीचे इंस्ट्रक्शन है उसको आराम से, बहुत ही आराम से पढ़िएगा। जो भी चीजें बताई जा रही हैं उसको एज it is follow करिएगा क्योंकि वो ऑफिशियल इंस्ट्रक्शन है, ठीक है। अब यहाँ पे जो चीज समझा रहा हूं उसको आप ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। ये है आपका interview panel. Actually interview panel जो है ये आपका इंटरव्यू लेने के लिए बनाया जाता है स्पेशली, ठीक है। कोई परमानेंट पैनल नहीं है ये, तो इतना ज्यादा हिडन होता है, इतना ज्यादा सीक्रेट होता है ना कि लोगों को पता भी नहीं चलता है एक्चुअली पैनल में कौन है। हाँ, लेकिन कुछ लोग का पता रहता है। जैसे कि एक टॉप पैनल, जो पैनल का सबसे टॉप पोजीशन होता है वो किसके अंडर गाइडेंस में आता है, वो HOD के अंडर में आता है। वैसे इन पूरे पैनल का भी जो बाप है वो तो डीन होता है और इनका भी बाप हमारा वीसी होता है, तो लेकिन वहां तक बात पहुंचती नहीं है। जो भी मामला है कहां तक, डीन और HOD के बीच में होता है, ठीक है। तो बेसिकली जो आपके सामने उस रूम में बैठेगा आदमी, उसमें जो टॉप पे होगा वो HOD होता है, ठीक है। यानी जो विजिबल है वहां पे, जो आपसे डायरेक्टली इंटरेक्ट करेगा, जो आपसे क्वेश्चन आंसर करेगा, उसका जो टॉप है वहां पे जो टॉप बैठेगा वो आपका कौन होगा, डिपार्टमेंट ऑफ हेड, ठीक है। तो HOD होता है और उसके नीचे आने वाले लगभग 6 से 7 मेंबर्स होते हैं और वो डिवाइड किए जाते हैं आपके भरे गए फॉर्म में कैटेगरी रिजर्वेशन के बेसिस पे। यानी एक वहां पे प्रोफेसर OBC का होगा, एक SC का भी होगा, अगर आपके पास ST candidate है तो एक ST का भी होगा, जिससे कि कभी अनफेयर मीन का मामला आता है तो कोई क्लेम ना कर सके। उनकी बात को समझने के लिए, वहां पे प्रेजेंट करने के लिए ST category, OBC category, SC category, ये तमाम लोग होते हैं, ठीक है। ये टीम बनने के बाद उसमें 3 मेंबर्स या 2 मेंबर्स, डिपेंड करता है ना, बोला कि कैसी फैमिली आपकी है, कितना बड़ा डिपार्टमेंट है, कितने लोग आ रहे हैं, इन सब चीजों पर डिपेंड करता है। 2 से 3 लोग आउटर बुलाया जाते हैं। आउटर मतलब कि not from different universities, like कि उसी आर्ट्स फैकल्टी या साइंस फैकल्टी या उसी एग्रीकल्चर लॉ के फैकल्टीज में ही बुलाए जाते हैं प्रोफेसर फ्रॉम डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट से, ठीक है। और ये सब भी बहुत हिडन होता है, ये शायद बस डीन को पता हो ऐसा कुछ, तो उन सब मामलों में नहीं जाना है। बेसिकली ये फॉर्मेशन है आपके इंटरव्यू पैनल का। ये इसलिए बता रहा हूं जिससे आपको अंदाजा लगाया जा सके कि ये जो ट्रांसपेरेंसी है वो कितना ज्यादा है, कितने ज्यादा यहाँ पे इन लोगों ने अपने काम को अच्छा करने के लिए, अपने आप को कितना अच्छे से प्रेजेंट करने के लिए, मतलब पूरा बहुत ही क्लियर रहे, सरल रहे, तो ये चीजें इन लोगों ने यहाँ पे बना रखा है, ठीक है। अब हम लोग आ जाते हैं रिसर्च प्रपोजल। बेसिकली बहुत ज्यादा डिमांडिंग है कि रिसर्च प्रपोजल होना कैसा चाहिए, क्योंकि आपका जो इंटरव्यू है वो इसी रिसर्च प्रपोजल पे ही बेस्ड होने वाला है, इसी रिसर्च प्रपोजल से ही आपके क्वेश्चंस पूछे जाने वाले हैं। सो फाइनली प्लीज आप अब ध्यान से सुनो। सबसे पहले रिसर्च प्रपोजल बनाया जाता है अप्रोक्स 7 to 15 pages का, लेकिन यहाँ पे फिर से मैं एक नोट करूंगा, एक स्टार लगाऊंगा कि ये डिपेंड करता है आपके रिसर्च प्रपोजल पे, आपके पर्टिकुलर डिपार्टमेंट, आपके कोर्स पे डिपेंड करता है। हो सकता है आपका कुछ ऐसा डिपार्टमेंट जहां पे मोटा और चाहिए होता है और पेजेस के चाहिए होते हैं, हो सकता है आपका कुछ डिफरेंट टॉपिक है। तो जनरलाइज में बता रहा हूं, 7 to 15 pages जो होते हैं, 7 से कम भी नहीं होना चाहिए, 15 से ज्यादा भी नहीं होना चाहिए। हेल्दी माने तो लगभग आपका 12-13 होना चाहिए। तो ये मेरे हिसाब से लग रहा है कि कहीं ना कहीं गुड लुकिंग भी होगा, उसको इजिली कम समय में जो प्रोफेसर पैनल में बैठे हैं वो पढ़ भी पाएंगे, ठीक है। तो इस टाइप के आपके प्रपोजल वहां पे रेडी होने चाहिए। ये पूरा प्रेजेंट करने के लिए आपको टाइम दिया जाता है। ये बहुत मैक्सिमम टाइम मैंने बोला, इतना टाइम कंज्यूम करना एक इंटरव्यूअर के लिए बहुत बड़ी बात है। होता है कि ज्यादा समय ले लिया तो मेरा चांसेस ज्यादा हो जाता है, तो 10 से 15 मिनट तो मुझे नहीं लग रहा है कोई ले पाएगा। मतलब मान के चलो कि 3 से 4 मिनट हेल्दी मैनर में आपको मिलेगा कि आप अपने प्रपोजल के बारे में बोलो, ठीक है। अभी मैं आगे बताऊंगा कि इंटरव्यू के रूम में क्या होता है, इसलिए अभी मैं ज्यादा इसमें एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूं। उसके बाद जो आपका टॉपिक होना चाहिए वो आपके कोर सब्जेक्ट से रिलेटेड होना चाहिए। मतलब आप जिस विषय में, चाहे आपका अलाइड सब्जेक्ट हो, चाहे आपका कोर सब्जेक्ट हो, जिस विषय में आप गए हो अपना इंटरव्यू देने, उसी से ही रिलेटेड। ऐसा नहीं है आर्ट्स फैकल्टी का सोशल और सोशल का लॉ वाला, समझ रहे हो ना, इतना तो मतलब माफी चाहूंगा मैं आपको इतना एक्सप्लेन कर रहा हूं, लेकिन ये आपके कोर सब्जेक्ट से रिलेटेड होना चाहिए। एक्चुअली देखो होता क्या है ना, BHU के बच्चे तो समझते हैं या जो यूनिवर्सिटीज ऑलरेडी फॉलो करते आ रहे हैं टॉप यूनिवर्सिटी, लेकिन बहुत सारे ऐसे भी बच्चे होते हैं जो कि अभी फर्स्ट टाइम ऐसा एक्सपीरियंस करने जा रहे हैं, उन्होंने बहुत मेहनत करी है यहाँ तक का सफर तय करने के लिए, तो उनके पास कुछ उतना आइडिया नहीं होता है। तो ये सब क्वेश्चंस मेरे पास आए हैं, that's why मैं इसको इस तरीके से प्रेजेंट कर रहा हूँ। प्लीज माफी चाहूंगा, आप ऑलरेडी बहुत विद्वान हो। मैं बताना चाहूंगा कि पाठशाला फैमिली से ऑलमोस्ट 100% रिजल्ट है। मतलब यहाँ पे तिवारी जी सेलेक्टेड है, आर्ची मैम सेलेक्टेड है, मानस सेलेक्टेड है, मतलब जो भी हमारे यहाँ पीजी फैकल्टी पढ़ा रही थी सबके सब कॉलिंग में बुलाएंगे और सब लोग जा रहे हैं, रेट एग्जाम्प्टेड दोनों में।
तो अपने आप में बहुत, मैं ये वीडियो आज वो लोग थे नहीं तब मैं बना रहा हूँ, अदरवाइज मैं उन्हीं लोग से बनवाता, ठीक है। अब यहाँ पे आपका जो रिसर्च प्रपोजल होना चाहिए वो टाइप्ड होना चाहिए, हैंड रिटन नहीं, टाइप्ड होना चाहिए। आप इसको बाकायदा टाइप कर लो, ठीक है। किसी कंडीशन में अगर किसी डिपार्टमेंट में अगर होता है टाइप का तो प्लीज आप कॉन्टेक्ट करके स्पेशली पता कर लीजिएगा। मैं जनरल इंफॉर्मेशन दे रहा हूं कि मस्ट बी टाइप, आपके पास टाइपिंग होगा, आप उसको टाइप करके A4 size पे बाकायदा प्रिंट करवा लीजिएगा और इसकी कम से कम 2 कॉपी रेडी करिएगा, ठीक है, 2 कॉपी रेडी करिएगा। और ये आपका जो पूरा बनेगा फाइल 15 पेजेस का सपोज, वो पिन लगा होना चाहिए या फिर एक फाइल में होना चाहिए, आप इस स्पायरल में यूज कर सकते हो, लेकिन आप पिन या फाइल ही प्रिफर करिएगा, जनरली ये लोग यूज किए हुए हैं पहले के रिसर्च स्कॉलर्स, ठीक है। अब यहाँ पे हम लोग आ गए हैं कि इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स क्या है। मैं ज्यादा एक्सप्लेन डॉक्यूमेंट्स में नहीं करूंगा क्योंकि बेसिकली कॉल लेटर के नीचे सब कुछ दिया हुआ है। आप कॉल लेटर को बहुत अच्छे से पढ़ना क्योंकि यहाँ पे आपके पास सब कुछ ऑप्शन ऑलरेडी है कि कॉल लेटर में क्या क्या लेके आना है कॉल लेटर के साथ। कॉल लेटर हो गया आपका, रेट और एग्जाम डेट का जो रिजल्ट हो गया वो हो गया, और आपके पास जो भी अभी तक की क्वालिफिकेशन वाले डिग्री 10वीं 12वीं ये सब लेके चले जाना, यूजी पीजी सब, ठीक है। और ऑल एजुकेशनल डॉक्यूमेंट्स हो गया, और 10 फोटो एटलीस्ट आपके ऑफिशियल सेल्फी, टेढ़ा मेढ़ा मुंह करके नहीं, बढ़िया सा एकदम लगना चाहिए ऐसे, ऐसा कुछ फोटो अपना ले जाना, कितना 10 फोटो ले जाना, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे कुछ बच्चे मुझसे इंस्टा पे मैसेज आया हुआ था कि सर फी भी लगेगा, कुछ पैसे लेके जाना है, आप अपने खाने पीने खर्चे के लिए पैसे ले जाना, ना ही वहां पे कोई पैसा डिमांड करता है। इस टाइप के भी क्वेश्चन फ्यूचर में ना मैं बता देता हूँ। रिसर्च प्रपोजल इंटरव्यू के लिए जब आप जाते हो, PhD इंटरव्यू के लिए जब जाते हो, तो वहां पे किसी भी टाइप का पैसा नहीं मांगा जाता है। कभी ये सिचुएशन क्रिएट हो जाए, गेट से बाहर आ रहे हो और कोई एक चपरासी टाइप का आदमी आके आपसे बोल दे कि भाई कुछ पैसे अरेंज करो तुम्हारा हम करवा देंगे, तो इस पे भरोसा नहीं करना है, ठीक है। इतना ज्यादा ऑलरेडी ये लोग बहुत पैनल बना के रखे हुए हैं तो परिंदा भी पर नहीं मार सकता है, ठीक है। तो प्लीज जीरो फी लगता है पैसा, जब तक आपका सिलेक्शन नहीं हो जाता है, जब तक आपको एडमिशन नहीं मिलेगा तब तक आपसे पैसे नहीं लिए जाते, वो भी एज ए ऑफिशियल फी है, ये पैसा लेने का सेंस ये है, ठीक है। ओके, अब हम लोग आ जाते हैं कि आपके पास उस दिन on the day of interview जो उस कमरे में होने वाला है उस बात को ध्यान से समझते हैं। प्लीज आप ध्यान दीजिएगा, आपकी जो एंट्री होनी चाहिए, आजकल बड़ा ही वायरल होता है एक आईएएस का जो इंटरव्यू है उसमें यूपीएससी वाला, आपका बैठने का तरीका थोड़ा कैजुअल था, बोलने का तरीका थोड़ा कैजुअल था, इस तरीके का, तो वो आप याद कर लेना। कुछ वैसा ही सेंस मैं आपको बताना चाह रहा हूं कि आप अपने आप को एक बढ़िया इंटरव्यूअर के तौर पर ले जाओ, ठीक है, अच्छे से प्रेजेंट करने की कोशिश करना। जैसे लोग बोलते हैं ना कि प्यार की सबसे अच्छी चीज क्या है, तो लोग उसमें क्या करते हैं, अपना बेस्ट देने की कोशिश करते हैं। मतलब उसके पास जाना है तो मुझे बहुत अच्छे से बन के जाना है, अच्छा वाला परफ्यूम लगा के जाना है, मेरे बाल अच्छे होने चाहिए, मेरी लुकिंग गुड होनी चाहिए, मुझे बात करने का तरीका पता होना चाहिए। ये प्यार का सबसे अच्छा लगता है कि उस दिन आदमी अपने आपको बेस्ट देने की कोशिश करता है, उसी तरीके से आपको यहाँ पे बेस्ट देने की कोशिश करना है दोस्त। आपकी एंट्री जब आपका नाम बुलाया जाए तभी करना है, ये नहीं गेट खोला और घुस गए, ठीक है। तो इंटरव्यू का ये एंट्री हो गया। उसके बाद इंट्रोडक्शन, आपसे जब तक बोला ना जाए तब तक आप इंट्रोडक्शन मत देना, ठीक है। आपको बकायदा, क्योंकि जनरली वो लोग टॉकिंग करते हैं, जो पैनल्स होती है वो कुछ इस तरीके से सर्कल में बैठ सकते हैं ऐसे करके, ठीक है। सपोज यहाँ पे HOD होता है आपका, और इस तरीके से यहाँ पे ऐसे ऐसे मेंबर्स बैठे होते हैं, और आपकी चेयर कुछ यहाँ पे ऐसे मिडल में लगी होती है, ठीक है। डिपेंड करता है कि जो आपका सेमिनार हॉल है वो कैसा है, जहां पे वो लोग आपको बुलाए हैं वो गोला में है, रेक्टेंगुलर है, सर्कुलर है, इस तरीके का बहुत प्रॉपर होता है, बड़ा अच्छा फील आता है वो। तो आप इस तरीके से इस बैठे हुए यहाँ पे जब आप जाते हो तो आप तुरंत मत बोलने लगना, अब वो बैठ के बातें कर रहे हैं और उन्होंने सुना भी नहीं, तो एक बैड मैनर्स आता है जब तक वो आपको बोले नहीं, और वो आपको बहुत जल्द बोलेंगे कि ठीक है अपना परिचय दीजिए। और इसका जो लैंग्वेज है परिचय देने का, आप कोई भी चूज कर सकते हो, लेकिन अब जैसे इंग्लिश में जा रहे हो, इंग्लिश डिपार्टमेंट में जा रहे हो, तो भाई वहां पे इंग्लिश में होना चाहिए, संस्कृत में जा रहे हो तो I think वहां पे संस्कृत में करना चाहिए। बाकी लैंग्वेज का कोई रिस्ट्रिक्शंस नहीं होता है, आप फ्री हो किसी भी लैंग्वेज में बात करने के लिए। I think English और हिंदी की बात कर रहा हूँ। क्वेश्चन आंसर स्टार्ट हो जाता है। इसके बाद वो सीधे आपसे बोलेंगे कि आपका जो रिसर्च प्रपोजल है वो किस विषय से संबंधित है, क्या टॉपिक आप लेके आए हो, और बाकायदा आपका जो भी उसमें टाइटल है, इंट्रोडक्शन है, जो चीजें आपने यूज, जो भी अपना प्रॉब्लम्स लेकर आए हो, वो सब चीज वहां पे आप रखोगे। इसके लिए आपके पास 2-3 मिनट, जितना आप अच्छे से एक्सप्लेन करोगे उतना समय वो लोग देते हैं आपको, ठीक है। और फिर उसके बाद वो हिडन मार्किंग करने लगते हैं। इसमें मैंने बीच में कुछ स्किप किया है, वो स्किप ये है, अब ध्यान से सुनना कि आपका इंटरव्यू जब होने लगता है आपसे ना बैक टू बैक वो 1 2 3 4 क्वेश्चंस पूछेंगे। अगर आप हर क्वेश्चन में बोल देते हो sorry sir, sorry sir, sorry sir, तो टाइप्स ऑफ हो जाता है कि ठीक है आप तब जा सकते हो। लेकिन आप अगर ये स्टार्टिंग के बैक क्वेश्चन बैक करते जा रहे हो, आप रिप्लाई करते जा रहे हो, बैक रिप्लाई बैक रिप्लाई, तो ये इंटरव्यू का जो दायरा है 15 मिनट तक जा सकता है। अदरवाइज जो 7-8 मिनट में आपको बाहर कर देंगे, कभी कोई 4 मिनट में भी बाहर कर देते हैं जो लोग बहुत हेजिटेट होते हैं। कॉन्फिडेंस नहीं डाउन करना है, अपने आप को एज ए प्रोफेसर ही वहां पे रखो, लेकिन बड़ा ही काइंड नेचर में, बड़ा ही सरल स्वभाव में, डरने की भी जरूरत नहीं है, बड़ा अच्छा बनने की भी जरूरत नहीं है। बी नेचुरल, एकदम नेचुरल बन के रहो, जैसे हो अपने आप को वैसे प्रेजेंट करो। लेकिन हाँ, मैं बताया ना कि उस दिन आपको अपना बेस्ट देने की जरूरत पड़ता है, उस दिन आपको खूंखार बनने की जरूरत नहीं है। अगर आपके अंदर कोई कमी है तो उसको थोड़ा सा हटाओ, अब उसको आजीवन अपने जीवन से ही बाहर कर दो। तो वो एक डे है। वैसे मैं बहुत गलत स्टेटमेंट दे रहा हूं, आप phd के लिए जा रहे हो तो मुझे अच्छे से पता है इतनी मेहनत करने के बाद आदमी के अंदर सरलता आ ही जाती है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे लैंग्वेज मैंने थोड़ा सा मेंशन कर दिया, लैंग्वेज कोई भी हो सकता है, लेकिन ये डिपेंड करता है department to department, course to course. Okay, यहाँ पे यूनिफॉर्म, कुछ बच्चे मुझे कमेंट किए हुए थे कि सर हम लोग को एक्चुअली उस दिन क्या पहन के जाना है, हमारा परिधान कैसा होना चाहिए। भाई देखो, मेरा तो मानना है कि आपके पास जो आपका बेस्ट कपड़ा हो और जो बहुत ही नॉर्मल हो, बड़ा ही देसी और शुद्ध टाइप का, आप उसी कपड़े को पहन के जाए, उसमें बहुत आवा कावा डिजाइन कटपिट ना होना चाहिए।
जैसा मुझे लगता है कि पीसीएस और यूपीएससी के एग्जाम में अपने आप को प्रेजेंट करते हैं उसी तरीके से बस एक ब्लेजर की जगह पे आप नॉर्मल शर्ट यूज कर सकते हो, जो आपकी बहुत ही स्मूथ लाइट कलर शर्ट्स होते हैं, जो ज्यादा आंखों को चुभे ना, जिसमें आपका चेहरा ज्यादा नजर आए, आपका शर्ट ज्यादा ना नजर आए, इस टाइप के कपड़े आप यूज करो। उसी तरीके से जो बहनें हैं, जो बड़ी सिस्टर्स हैं, वो लोग भी इस तरीके के कपड़े आप यूज कर सकते हो, ठीक है। मतलब अपने आप को पता है ना कैसे प्रेजेंट करना है, तो बस जो चीजें हम लोग इतने दिन से देखते आ रहे हैं एज ए इंटरव्यूअर, जब लोग जाते हैं बस उसी तरीके के कपड़े आप यूज करो, ठीक है। I think we are very well, आपको कैसे वहां पहनना चाहिए। लास्ट है कि अब जब पूरा सब कुछ हो जाता है उस कमरे में, तो वहां से जाना कैसे है, मोस्ट इंपॉर्टेंट, वो आपको बोलते हैं। ऐसा नहीं आप उठे और मुंह घुमाए चल दिए, नहीं, ऐसा नहीं करना है। आपको वो बोलेंगे okay thank you so much, आपने बहुत अच्छा प्रेजेंट किया, ठीक है, ऐसा करके। तो आपको जब वो बोलेंगे तब आप उठ के वहां से एचओडी के आंखों में आंखें मिला के आप thank you बोल के बाकी ऐसे लोग को सबको देखते हुए निकल सकते हो, या फिर सबको आप thank you बोल सकते हो। सिचुएशन के हिसाब से आप देख लेना उस रूम में क्या माहौल है। अगर बड़ा बढ़िया एक अंडरस्टैंडिंग हो गया लोगों में, बहुत अच्छे से प्रेजेंट कर लिए, तो आप सबको प्रेजेंट कर सकते हो। तो इस तरीके से अपना वहां पे माहौल देख लेना, ठीक है। इसके बाद भी कुछ है नहीं। तो ये ओवरऑल आज हम लोगों ने डिस्कस किया कि एक्चुअली phdadmission के लिए जब जाते हैं तो हमारे पास कैसा स्किल होना चाहिए, ठीक है। ध्यान देना कि आपकी आवाज इतनी भी कमजोर ना पड़ जाए। कुछ लड़कियां होती है बहुत धीमी बोलती हैं, प्लीज उस दिन मत धीमा बोलना, इतना बोलना कि कम से कम पैनल का इतना दूर बैठा आदमी यहां से दूर यहां तक आपकी आवाज पहुंच जाए, समझ रहे हो। उनको ये ना बोलना पड़े कि थोड़ा लाउड बोलो, हमें समझ में नहीं आ रहा है, हमसे हमें सुनाई नहीं दे रहा है। मतलब उन्हें थोड़ा भी परेशान मत करना, उनको थोड़ा टाइप सा ये नहीं फील होना चाहिए। देखो वैसे भी ये इंटरव्यू एजुकेशनल है, वहां पे यूपीएससी लेवल पे वो अलग है, वो प्रशासनिक इंटरव्यू है, वहां पे वो आपसे उम्मीद करते हैं कि आप डील करो, आपके अंदर पर्सनालिटी समझ में आनी चाहिए। लेकिन यहाँ पे एजुकेशनल है, अप डाउन चलता है, हेजिटेट नहीं होना है, डरना नहीं है, अपने आप को कॉन्फिडेंट रखना है। लेकिन ध्यान देना है कि आप शैक्षणिक गतिविधियों के लिए गए हैं, आप phdadmission के लिए इंटरव्यू देने गए हैं, तो आपका रवैया, आपका लुक, आपका बोलने का ढंग, आपका स्वभाव उसी तरीके से नजर आना चाहिए, ठीक है। सरल और बहुत ही प्यारा बोल सकते हो, बहुत ही खूबसूरत, ठीक है, एकदम सरल स्वभाव होना चाहिए। तो मुस्कुराते रहे। मेरी इंस्टा आईडी है neerdarshan, आप वहां पे मुझे आराम से अपना क्वेश्चन पूछ सकते हो। और ठीक है, तो बहुत सारी शुभकामनाएं हैं। मुझे बेहद खुशी है कि आप लोग आने वाले मुश्किल से 10 से 15 दिनों में phdadmission के इंटरव्यू के लिए जाने वाले हो और अपना अच्छा प्रेजेंट अपने आप को करके आप एडमिशन लेने वाले हो और हमारे इस विश्वविद्यालय में आने वाले। बहुत सारी शुभकामनाएं। हर हर महादेव।